हरिओम मित्रों मित्रों सर्वप्रथम तो आप सभी को होली की विशेष शुभकामनाएं, मंगल कामना। और होली का एक पर्व बहुत ही बड़ा विशेष पर्व माना गया है और ख़ास तौर से इस दिन भगवान विष्णु की पूजा सभी को करनी चाहिए। किसी भी इच्छा की प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु की पूजा इस दिन में विशेष महत्व रखती है। और जितने भी घर के सदस्य होते हैं तो घर में विभिन्न प्रकार के व्यंजन आप इस दिन बनाते हैं, तो सभी सदस्य जो हैं, घर के प्रत्येक सदस्यों को चाहिए कि उन व्यंजन का जो सेवन करते हैं तो एकत्रित होकर करें, यानी परिवार के सभी सदस्य एक साथ होकर भोजन करें, तो इससे पूरे वर्ष तक परिवार की एकता और प्रेम बना रहता है। तो ये होली का एक विशेष महत्व होता है। और देखिए होली कैसे मनाई जाती है, एक छोटी सी लघु कथा इसके विषय में होती है। और होली के दिन, मतलब होली का जो पर्व होता है, ये नरसिंह भगवान के अवतार का पर्व है, अवतार के दिन का पर्व होता है। और हिरण्यकश्यप दिति के पुत्र था, दिति का पुत्र हिरण्यकश्यप, उसका पुत्र भक्त प्रहलाद हुआ। और जब प्रहलाद गर्भ अपनी माता के गर्भ में था तो उस समय वो माता जो थी, प्रहलाद की माता यानी हिरण्यकश्यप की पत्नी, नारद के संग में थी, यानी नारद उनको उठा ले गए थे और उन्हीं के साथ आ, उनके वो आश्रम में रहती थी। और उस आश्रम में नारायण के भक्त थे और नारद जी भी नारायण की पूजा करते थे, नारायण भगवान का नाम लेते थे। और उनके मुख से नारायण शब्द के साथ जो उसके गर्भ में, यानी हिरण्यकश्यप की पत्नी के गर्भ में जो गर्भ का संस्कार बना, वो सबसे उत्तम बना और वो संतान भगवान विष्णु का परम भक्त हुआ। और उसी भक्त की रक्षा के लिए, हिरण्यकश्यप के वध के लिए नरसिंह भगवान ने अवतार लिया और उसी अवतार के पर्व को होली कहा जाता है। और होलिका दहन, यानी जो हिरण्यकश्यप की बहन होलिका थी, जो भगवान के भक्त यानी प्रहलाद को मृत्यु देने के लिए, उसकी मृत्यु के लिए उसे होलिका में यानी जलती हुई लकड़ी में लेकर बैठ गई और खुद वो मृत हो गई और भक्त प्रहलाद भगवान विष्णु की कृपा से जीवित रह गए। तो उसके उस मरण के दिन को होलिका दहन कहा जाता है और इसी तरह से होली का पर्व मनाया जाता है। तो मित्रों, होली एक बहुत ही उत्तम त्यौहार है और हम आप सभी के लिए ये प्रार्थना करते हैं कि होली के दिन आप घर में अच्छे ढंग से रहें और अपने परिवार को कुशल रखें, परिवार की एकता बनाइए, अच्छे से रंग का त्यौहार मनाएं, गलत तरीकों का प्रयोग ना करें, सुंदर तरीके से रंगों का एक दूसरे में संचार करें। और यही आप सभी के लिए हमारी विशेष प्रार्थना रहेगी और मंगल कामना रहेगी। तो एक छोटा सा संदेश मित्रों, खासकर होली के विषय में था। धन्यवाद। शुभ मंगलम। ईश्वर आप सभी का मंगल करे।